Hey everyone, welcome to my channel my common rasoi. तो आज मैं बात करने वाली हूँ पिगमेंटेशन के बारे में, या फिर लिप्स का जो अराउंड का एरिया है वो काला पड़ चुका है, या फिर आपके फेस पर काफ़ी ज़्यादा झुर्रियाँ आ रही है और एजिंग की समस्या दिखाई दे रही है आपको, और आपका फेस कहीं से ब्लैक हो गया है, कहीं से वाइट हो गया है, तो उस सब की समस्या का उपाय लेकर आई हूँ मैं, और बेहतरीन उपाय है ये। आप पील ऑफ मास्क के बारे में तो काफ़ी ज़्यादा जानते होंगे, जो कि आम बन चुका है ये, लेकिन पील ऑफ मास्क के फ़ायदे आप नहीं जानते होंगे इतने ज़्यादा। तो पील ऑफ मास्क मैं पहले बता देती हूँ, आप फेस पर भी अप्लाई कर सकते हो और इसे हाथ पैरों पर भी अप्लाई कर सकते हो। ये स्किन की जो ब्लैकनेस है उसको जो है रिमूव करता है काफ़ी हद तक, और काफ़ी ज़्यादा इसका फ़ायदा। तो इसको बनाने के लिए आपको करना क्या है, आपको लेनी है कस्तूरी हल्दी। जैसा कि आप देख ही सकते हो, मैंने एक चम्मच कस्तूरी हल्दी ली है और अब मैं ये पील ऑफ मास्क लूँगी। एवर यूथ का है ये, काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है और ईजिली मार्केट में आपको मिल भी जाएगा। अगर हम ऐसे ही एवर यूथ का पील ऑफ मास्क लगाते हैं तो इतना फ़ायदा नहीं करता जितना हाँ आ, मैं बता रही हूँ उस तरीके से आप लगाओगे। तो मुझे मैंने ये फिफ्टी फाइव का मैं इसको ले आई हूँ, और या फिर पंद्रह रुपये का एक पाउच आता है जो कि ईजिली मिल जाता है, आप ट्राई करने के लिए उसको भी ले सकते हो। तो मैं हल्दी में पील ऑफ मास्क ऐड करूँगी, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में मैं इसको बना रही हूँ क्योंकि मैं इसको अपने पूरे फेस और हाथ पैरों पर थोड़ा सा अप्लाई करने वाली हूँ, ताकि जो डल सी मेरी स्किन लग रही है वो थोड़ी अच्छी स्किन हो जाए मेरी। एक और बात मैं आपको बताती हूँ कि पील ऑफ मास्क लगाने के बाद में स्किन में काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो जाती है। पील ऑफ मास्क स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट भी कर देता है। कई बार डेड स्किन सेल्स की वजह से हमारा चेहरा काफ़ी ज़्यादा डल लगता है, ड्राई सा हो जाता है। तो इस पील ऑफ मास्क को लगाने के बाद में आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ग्लो करने लगेगी। तो आपको करना क्या, अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लीजिए, क्लीन फेस पर ही इसका जो है यूज करिए। तो इसको इस तरीके से अपने पूरे फेस पर लगा लीजिए, फेस पर, नेक पर अच्छे से इस तरीके से लगा लीजिए। बहुत ही ज़्यादा ये चारकोल की तरह काम करेगा, एक अच्छा सा थिक सी लेयर इसकी बन जाएगी और उतर भी इजीली जाएगा ये। तो 20 मिनट या 25 मिनट आपको रखना ही रखना है। प्लीज़ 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 तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए और आप वीडियो देख सको। और थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगे ना तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। तो ये देखिए, ये मेरे मैं अपने फेस पर इसका यूज करने वाली हूँ और मैं आपको दिखाऊंगी किस तरीके। कई बार क्या होता है, हमारे फेस पर काफ़ी ज़्यादा रुए से हो जाते हैं, छोटे-छोटे बाल से हो जाते हैं, जिनको हेयर जिनको हम जो है वैक्स भी नहीं करना चाहते और उनको निकालना भी चाहते हैं, तो इससे वो ईजिली काफ़ी ज़्यादा निकल जाएंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ जब 20 मिनट हो जाएंगे तो कितनी ईजी तरीके से ये निकल जाता है।
मैं इसको अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। तो ये पील ऑफ मास्क ना आपकी डर्ट गंदगी जो आपके फेस पर लगी होगी ना उसको काफ़ी डीप से क्लींस करेगा, मतलब कि गहराई से बिल्कुल साफ़ कर देगा। तो 20 मिनट हो चुके हैं, इस तरीके का कुछ कलर हो जाएगा इसका। और ये देखना मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से ये जो है निकल जाता है आसानी से। और आपके जो, हाँ, मेरी नेल आर्ट कैसी लगी वो ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। <laughs> तो अब मैं बात करने वाली हूँ फिर से पील ऑफ मास्क के। तो ये देखिए इस तरीके से आपको उतारना है, लेकिन आपको जो है इस तरीके से उतारना है। ये देखिए जो आपके हेयर है ना वो भी इजीली जो है निकल जाएंगे। और ये देखिए ये येलो इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने इसमें हल्दी ऐड करी है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा कारगर उपाय है। बल्कि इसकी मदद से इसमें पिंपल के जो दाग रह जाते हैं ना वो भी काफ़ी ज़्यादा रिमूव हो जाएंगे। तो हफ्ते में एक बार इसको ट्राई करना बिल्कुल भी ना भूलें, बहुत ही अच्छा है ये। और हल्दी के साथ आप इसका यूज करोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। Thanks for watching.